HELLO ALL, सो आज की रीडिंग में हम देखने वाले हैं कि आपके पार्टनर रात को सोने से पहले आपके बारे में क्या सोचते हैं, ठीक है। सो ये हमारा रीडिंग का आज का टॉपिक है। सो रीडिंग का टॉपिक मैंने आपको बता दिया और आपने थंबनेल में भी देख ही लिया होगा, है ना। तो रात को सोने से पहले वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, क्या कुछ आता है उनके माइंड में, यही सारी हम देखने वाले हैं चीज़ें पूरी तरीके से, ठीक है। सो जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव है, इस बात का ख्याल रखना है। हर एक चीज़ें resonate करे कोई ज़रूरी नहीं है आपके साथ, ठीक है। चलो करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। जिनको भी मुझसे personal reading लेनी है, दिए गए WhatsApp नंबर पे कांटेक्ट करके बुकिंग को कंफर्म करवा सकते हैं। प्लीज़ गाइड कीजिएगा एंजल्स यूनिवर्स। रात को सोने से पहले वो इनके बारे में क्या सोचते हैं। कार्ड सफल करने का एकदम से मन नहीं कर रहा है, एकदम से मन उदास उदास हो चुका है। चलो मैं कार्ड निकालूंगी, ठीक है। रात को सोने से पहले वो आपके बारे में क्या सोचते हैं। सबसे पहला कार्ड, आप जो है बहुत इंटेलिजेंट पर्सन हो, बहुत अच्छे पर्सन हो, लविंग हो, केयरिंग पर्सन हो और बिजनेस करना I think आपको ज़्यादा पसंद है। I think आपका सपना भी है बिजनेस करना, है ना। तो आप चाहते हो बिजनेस करना, तो आपके पर्सन रात को सोने से पहले आपके बारे में यही सोचते हैं कि आप बहुत इंटेलिजेंट पर्सन हो, बहुत अच्छे पर्सन हो, पॉजिटिव पर्सन हो और बहुत ही एक जैसा होता है ना कि जो चीज़ें सोच लेना वो पा के रहना, आप ऐसे पर्सन हो, ठीक। तो आपके बारे में आपके पर्सन यही सोचते हैं कि जिस तरीके से वो मेरे बगैर नहीं रह सकता या नहीं रह सकती, उस तरीके से मैं भी उसके बगैर नहीं रह सकता। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर के मन में ये सारी चीज़ें चलती हैं कि हाँ मुझे जाना चाहिए, मुझे एक्शन लेना चाहिए, मुझे उससे बात करनी चाहिए।
आपके पर्सन आपके तरफ जो है अपने रिलेशनशिप में सक्सेस चाहते हैं। इनका मुझे यही नज़र आ रहा है कि आपके पार्टनर जो हैं आपके साथ आपके बारे में यही सोचते हैं कि हाँ आप भी इनको आ, इनकी लाइफ में आना चाहते हो और ये भी आपकी लाइफ में आना चाहते हैं। ठीक है, आप भी इंतज़ार कर रहे हो और ये भी इंतज़ार कर रहे हैं। तो यहाँ पे यही दिख रहा है, मैजिशियन का कार्ड है। आपके पार्टनर यही सोचते हैं आपके बारे में कि आप बहुत इंटेलिजेंट पर्सन हो, आप ऐसे पर्सन हो जो एक मैजिशियन है, यानी कि उसके सामने अगर कोई सिचुएशन आ जाए, कुछ ऐसी चीज़ें आ जाएं तो बहुत अच्छे तरीके से उसको मैनेज कर लेगा या कर लेगी। आप मैजिशियन हो, आपके पार्टनर यही सोचते हैं कि आप मैजिशियन हो और आपके सामने कोई बड़ी परेशानी, कोई बड़ी परेशानी नहीं है, आप उसे चुटकियों में बजा करके सॉल्व कर सकते हो। आपके अंदर वो पावर है, वो सारी चीज़ें हैं जो आप कुछ भी कर सकते हो। ठीक, आपके पर्सन ये भी सोचते हैं रात को सोने सोते टाइम कि ये जो इन और आउट इन और आउट जो करते रहते हैं आपके साथ, ये जो बार बार आना जाना आना जाना लगा रहता है, इससे जो है ना लाइफ काफ़ी डिस्टर्ब चलती है, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम में आ, होती है और लाइफ एकदम से रुक रुक करके चलना है ना, आप नहीं चाहते कि आपकी ज़िंदगी में धीरे धीरे करके जो है ना सारी चीज़ें एकदम से हो, है ना। आप चाहते हो कि ये आ, आपके पार्टनर अगर आए तो आपके साथ लाइफ टाइम के लिए आए, ना आए तो कभी के लिए नहीं आए। ठीक है, ये रो, रो रोज़ रोज़ के दुख से तो अच्छा है ना कि ये चाहे तो हमेशा के लिए ही चला जाए, ऐसा होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे यही है कि आपके पार्टनर यही सोचते हैं कि वो ऐसा ही सोचती है कि मैं जाऊँ तो हमेशा के लिए और नहीं जाऊँ तो कभी के लिए नहीं। लेकिन ये पर्सन आदत से मजबूर है, आना जाना आना जाना इस पर्सन का लगा रहता है। स्ट्रेंथ का कार्ड है, यहाँ पे ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर यही सोचते हैं आपके बारे में कि आप काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो मेंटली, फिज़िकली, और दूसरों को भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग बनाते हो। अगर आपके पास कोई सजेशन लेने आता है, कुछ ऐसी चीज़ें जिसमें सजेशन की ज़रूरत होती है, आप बहुत अच्छा सजेस्ट करते हो, बहुत अच्छे से समझाते हो, बहुत अच्छे से उसको आ, समझते हो और समझाते भी हो, ठीक है। तो दोनों के अनुसार से मुझे यहाँ पे यही नज़र आ रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं यही सोचते हैं रात को सोने समय कि आप काफ़ी ज़्यादा कंट्रोलिंग हो, ठीक है, किसी भी चीज़ को कंट्रोल कर सकते हो, आपके अंदर वो पावर है कि आप किसी भी चीज़ को कंट्रोल कर सकते हो। आप बात करने में इनके साथ इंटरेस्टेड हो, ठीक है। यहाँ पे दिखता है कि आप बात करने में इंटरेस्टेड हो और आप चाहते हो कि जल्दी से जल्दी बातें हों, एक्शन लेने का वेट कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पे एक्शन लेने का वेट कर रहे हो अपने पर्सन का, रीयूनियन चाहते हो आप। यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि आपके पर्सन रोज़ रात को सोने सोते टाइम यही सोचते हैं कि आप रीयूनियन चाहते हो इनके साथ, ठीक। यहाँ पे मुझे फ़िलहाल इस कार्ड से मैं यही इतना ही देखूँगी, ठीक है। मैं दूसरे कार्ड को देखूँगी क्योंकि पता नहीं क्यों आ, अब इच्छा नहीं कर रहा है कार्ड निकालने का। सो TAROT reading में यही है ना कि जब इच्छा ना करें वहीं रुक देना चाहिए, इसलिए मैंने उस कार्ड को रोक दिया। अब मैं दूसरे कार्ड से देखूँगी, ठीक है। आपके पार्टनर जो है, आपके पार्टनर जो है वो रोज़ रात को सोने के पहले आपके बारे में क्या सोचते हैं, ठीक। चलो कार्ड्स देखते हैं और अगेन कार्ड को फैला करके ही निकालूंगी। आपके पार्टनर आपके साथ फ्यूचर को लेकर के सपने देखते हैं। ये पर्सन फ्यूचर को लेकर के सपने इस तरीके के देखते हैं। वेट, ओके। सो कुछ लोग ऐसे होते हैं ना, व्हाट्सअप कॉल करने लगते हैं। मैं बार बार बोलती हूँ कि व्हाट्सअप कॉल ना करें, फिर भी कुछ लोग होते हैं कि एकदम से उनके उनके उनको समझ में नहीं आता है, सीधी बात, ठीक है। उनको बिल्कुल भी समझ में नहीं आता, उनका दिमाग ही लगता है कि नहीं है। मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है जब कॉल आ जाता है तो।
ओके, सो यहाँ पे यही दिख रहा है आपके जो कार्ड्स हैं क्लियरली मुझे यही बता रहे हैं कि आपके जो पार्टनर हैं राज रोज़ रात को सोने से पहले वो यही सोचते हैं कि आ, देखो यहाँ पे क्लियरली है कि ये फ्यूचर को लेकर के ज़्यादा सोचते हैं आपके पार्टनर, ठीक है। फ्यूचर को लेकर के अपनी फैमिली और है ना आपके साथ अपना एक हैप्पी फैमिली लाइफ वो मुझे नज़र आता है। न्यू बिगनिंग, आपके जो पार्टनर है यही हमेशा सोचते हैं रोज़ रात को सोने के टाइम, ठीक है। कैमरा कैप्चर नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे रोज़ रात को सोने टाइम ये पर्सन हमेशा यही सोचते हैं कि न्यू बिगनिंग होगी, हम दोनों के रिलेशनशिप की एक न्यू न्यू रखेंगे हम और हमारा जो रिलेशनशिप है काफ़ी बेहतर जाएगा, काफ़ी अच्छा जाएगा, ठीक। यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है कि आपके पार्टनर जो हैं यही सोचते हैं रोज़ रात को सोने से पहले। इंट्यूशंस, ये पर्सन अपनी इंट्यूशंस की सुनते हैं, ठीक है। रोज़ रात को सोने से पहले इनकी इंट्यूशन इनको कुछ ना कुछ गाइड करती हैं आपके लिए, आप दोनों के रिलेशनशिप के लिए। और ये पर्सन कहीं हद तक फ्यूचर को लेकर के काफ़ी ज़्यादा सोचते हैं, इसीलिए इनकी इंट्यूशंस भी इनको गाइड करती हैं, ठीक है, फ्यूचर को लेकर के, जो कि मुझे नज़र आ रहा है। यहाँ पे रोज़ रात को सोने से पहले ये पर्सन जो है ना, इस पर्सन के दिल में मुझे लगता है कि आप दोनों के रिलेशनशिप को लेकर के कुछ डर है ऐसा, जो कि ये पर्सन किसी से कह नहीं पाते हैं। कुछ ऐसी सिचुएशंस आती हैं जो कि ये पर्सन अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशंस को दूसरों से कह नहीं पाते हैं, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे रोज़ रात को सोने से पहले ये पर्सन ये सोचते हुए नज़र आ रहे हैं, पता नहीं क्यों अब मेरा मन नहीं कर रहा है रीडिंग करने का। सो मैं अब रीडिंग को यहीं पे ख़त्म कर रही हूँ, ठीक। सो सॉरी, बहुत सारे लोग एक्सपेक्ट कर रहे हों कि मैं डिटेल रीडिंग करूँगी, पता नहीं क्यों मेरा मूड नहीं कर रहे हैं अब। सो मैं रीडिंग को अब यहीं पे ख़त्म कर रही हूँ। मिलते हैं अगली रीडिंग में फिर। Bye bye.